Hello friends, welcome back to my channel. और अभी अभी एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, बिहार बोर्ड ने जारी किया STET का रिजल्ट, 3508 कैंडिडेट पास। और आप यहाँ अपना रिजल्ट देख सकते हैं। जैसे मेरे पास किसी का रोल नंबर नहीं है, नहीं तो मैं अभी आपको करके दिखाती। यहाँ पे रोल नंबर डालना है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है। इसके बाद सर्च पे क्लिक करेंगे तो फिर खुल जाएगा, लेकिन मेरे पास किसी का उपलब्ध नहीं है। और सब सबसे पहले और अगर किसी को ये करना है तो आप लोग कमेंट में रोल नंबर अपना और डेट ऑफ बर्थ बोल सकते हैं, मैं करके बता दूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तो टोटल इसमें लोग एग्ज़ाम दिए थे इकसठ सौ निन्यानवे। स्वास्थ्य अनुदेशक योग्यता परीक्षा जो हुआ था, शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य अनुदेशक का, उसका रिजल्ट आया है। तो उसमें इकसठ सौ निन्यानवे उम्मीदवार जो थे परीक्षा दिए थे, उसमें से पैंतीस सौ आठ कैंडिडेट को सफलता मिली है। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया है कि फिजिकल एजुकेशन और हेल्थ केयर इंस्ट्रक्टर की परीक्षा का परिणाम आप उसका वेबसाइट है W W W dot Bihar board dot online पर जारी किया गया है। अभ्यर्थी बुधवार से ही परीक्षा परिणाम को देख सकते हैं। बुधवार से बता रहा है, लेकिन यहाँ पे वेबसाइट पे दे रहा है, तो यहाँ पे इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि आप लोग अपना रोल नंबर भेज सकते हैं या खुद भी चेक करके हमको बता सकते हैं कि हाँ मैम आ गया है, ठीक है, क्योंकि मेरे पास किसी का रोल नंबर उपलब्ध नहीं है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक योग्यता परीक्षा पिछले साल दिसंबर में ली गई थी, 2019 में दिसंबर में, आप लोग भी जानते हो। इसके लिए पटना में 15 केंद्र बनाए गए थे और 100 अंकों के बहु वैकल्पिक प्रश्न इसमें थे और परीक्षा ओ एम आर सीट पर की गई थी, जैसे हर बार ओ एम आर सीट पे ही होती है। परीक्षा के बाद बोर्ड ने 27 दिसंबर को बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड ने शिक्षक पात्रता परीक्षा की शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य प्रशिक्षक विषय की परीक्षा की उत्तर पुस्तिका जारी की थी और अब परिणाम जारी कर दिया है। अभ्यर्थी बी एस ई बी की आधिकारिक वेबसाइट जो है वहाँ पे जाके अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। बुधवार को मैं न्यूज़ में देखी हूँ तो वहाँ पे दिया गया था, तो इसलिए मैं बोलती हूँ। तो ये आ गया हुआ है, आप अपना चेक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों के बीच शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।